अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ gawar Ki Phali, जो कि हम सब की फ़ेवरेट है। और ये वो रेसिपी है जो हमारे घर में सब बच्चों की भी फेवरेट है, वरना आम तौर पे बच्चे सब्ज़ियाँ पसंद नहीं करते, मगर मैं जिस तरीके से बनाती हूँ ना तो सब बच्चों को भी ये बहुत पसंद आती है और ये बहुत मज़े की बनती है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा एक दफ़ा। तो चलिए देर किस बात की, जल्दी से हम इसको शुरू कर लेते हैं। यहाँ पे मेरे पास जो gawar Ki Phali है तकरीबन तीन पाव है। सब्ज़ी एक दिन पहले ही रात को आ गई थी, तो मैंने इसको अच्छी तरह से धो के दोनों साइडों से पहले काट के तो इस तरह छोटे छोटे इसके पीसेस कर लिए। अच्छा, सब्ज़ी एक दिन पहले आने का ये फ़ायदा हुआ कि बच्चों ने भी साथ मेरे कटवा दी। मेरी जो छोटी बेटी है ना, वो तो बहुत शौक़ से मेरे साथ काटती है। जो भी सब्ज़ी होती है उसको भिंडी काटने का भी बहुत शौक़ है। यहाँ पे तकरीबन मैंने एक कप के बराबर मैंने ऑयल लिया है, आप भी इस पर जायका डालिएगा। थोड़ा सा ज़ीरा डाल के पहले इसको चंद सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ पे तीन दरमियाने साइज़ की प्याज को मैंने चॉप कर लिया था, इसको इसमें डाल देंगे और हमने इसको फ्राई करना है यहाँ तक कि इसका कलर चेंज हो जाए प्याज का। इसको हमने गोल्डन ब्राउन नहीं करना, बस थोड़ी देर हमने इसको चलाना है। यहाँ देखिए प्याज हमारे सॉफ्ट हो गए। पांच मीडियम साइज़ के टमाटरों को मैंने रफली चॉप कर लिया था, ये भी मैंने इसमें शामिल कर दिए। अब दरमियानी आंच पे इसको हम तकरीबन तीन से चार मिनट तक चलाएंगे और उसके बाद इसको कवर करके पकाएंगे तकरीबन दस मिनट तक, आठ से दस मिनट, ताकि जो टमाटर हैं सॉफ्ट हो जाएं अच्छी तरह से। अब यहाँ पर देखिए टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं सारे, इनको चम्मच की मदद से मैश कर लेंगे। और अब साथ ही है ना एक खाने का चम्मच मेरे पास लहसुन अदरक का पेस्ट है, ये भी मैंने इसमें शामिल कर दिया है। तीन मैंने हरी मिर्चों को मोटा मोटा काट लिया था, वो भी डाल दिया है। साथ ही मैंने इस पर हल्दी, ज़ीरा पाउडर, लाल मिर्चों का पाउडर और धनिया पाउडर एक खाने का चम्मच ये भी मैंने शामिल कर दिया है। नमक डालेंगे हस्बे जायका। नमक और जो लाल मिर्च होती है ना वो आप हमेशा अपने जायके के हिसाब से डाला करें। और थोड़ी सी मैंने आधा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स भी इसमें शामिल किए हैं। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लेना है। इसकी हम तकरीबन तीन से चार मिनट भुनाई करेंगे मसाले की। भुनाई करने के बाद अब ये जो मेरे पास gawar Ki Phali है मैं इसको इसमें शामिल कर दूंगी। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और तकरीबन चार से पाँच मिनट में इस तरीके से इसकी भुनाई करूँगी।
अभी हम पांच आलूओं को मैंने इस तरीके से काट लिया था, वो भी मैंने इसमें शामिल कर दिए हैं। और अब हम इस फिर इसकी थोड़ी सी भुनाई करेंगे तकरीबन चार से पाँच मिनट, और उसके बाद इसको कवर करके पकाएंगे। आधा कप इसमें मैंने पानी का शामिल किया है। पानी शामिल करने के बाद थोड़ा सा इसको मिक्स करेंगे और अब मैं साथ ही इसको यहाँ पे कवर कर दूँगी तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए। उससे ये होगा कि सारी चीज़ें अच्छी तरीके से गल जाएंगी। दस पंद्रह मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे सब्ज़ी हमारी रेडी है। इसके बाद थोड़ी सी मैं भुनाई करूँगी इसकी। नीचे थोड़ी आंच मैंने तेज़ की है। अब साथ ही इसके ऊपर थोड़ा सा गरम मसाला छिड़क देंगे। आधा चाय का चम्मच है ये। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमारी सब्ज़ी रेडी है। अब इसको सर्व कर लेते हैं। इसको आप पराठे के साथ या नान के साथ भी खा सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आपको देखने से अंदाज़ा हो रहा है ये कितने मज़े की बनी है। वीडियो अच्छी लगी तो इसको प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। और अगर आप चैनल पे न्यू है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें और मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।